ओके, तो आज का आपका टॉपिक है physiology of muscle contraction. आज अपन देखने वाले हैं कि muscle जो है कॉन्ट्रैक्ट कैसे होती है। काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट और इजी लेक्चर है, पाँच मिनट में आपको पूरा लेक्चर याद हो जाएगा, बस आपको ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं आज का topic physiology of muscle contraction. तो जो मैं सीरीज़ बता रहा हूँ आपको, वो सीरीज़ आपको याद रखनी है, लाइन से मैं बताता जाऊँगा। देखो muscle को क्या कराना है, कॉन्ट्रैक्ट कराना है, और muscle को contraction कराना है तो ब्रेन से सिग्नल आएगा, ठीक है। ब्रेन में कहाँ से, सेंट्रल नर्वस सिस्टम से, सीएनएस से। सीएनएस सिग्नल सेंड करेगा, और अगर सिग्नल सेंड हो रहे हैं तो मोटर न्यूरॉन के थ्रू होते हैं, ठीक है। तो सीएनएस क्या कर रहा है, सिग्नल को सेंड कर रहा है मोटर न्यूरॉन के थ्रू, ठीक। वो मोटर न्यूरॉन के थ्रू सिग्नल कहाँ पे आ रहे हैं, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे। कहाँ पे आ रहे हैं, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे सिग्नल आ रहे हैं सीएनएस के थ्रू, ठीक है। तो क्या होगा यहाँ पे, आफ्टर स्टिमुलेशन, जब ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का स्टिमुलेशन होगा, और स्टिमुलेशन कब हो रहा है, जब सेंट्रल नर्वस सिस्टम जो है सिग्नल सेंड कर रहा है थ्रू मोटर न्यूरॉन, और जैसे ही मोटर न्यूरॉन से सिग्नल सेंड होंगे और आएंगे न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के पास, ये क्या करेगा, एसीटीएच या फिर आप बोल लो एसीटी, कैसे भी बोल सकते हो, एसीटीएच या एसीटी रिलीज करेगा, ठीक है। तो जैसे ही ये एसीटी या फिर आप बोल लो एसीटीएच रिलीज हुआ, ये जाएगा, ट्रेवल करेगा साइनेप्टिक क्लेफ्ट में, या फिर आप बोल लो सिनेप्टिक क्लेफ्ट, ठीक है। तो जैसे ही एसीटी रिलीज हुआ, सिनेप्टिक क्लेफ्ट में गया, और वहाँ पे क्या करेगा, सार्कोलेमा में जाके एक्शन पोटेंशियल जनरेट कराएगा। ये बात क्लियर है आपको कि ये एसीटी साइनेप्टिक क्लेफ्ट में गया और उसके बाद सार्कोलेमा में जाके एक्शन पोटेंशियल को जनरेट कर रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे, from sarcolemma impulse spread to T tubules. Sarcolemma से जो इम्पल्स स्प्रेड होगी, फैलेगी किसमें, टी ट्यूब्यूल में। टी ट्यूब्यूल क्या होता है, ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल, ठीक है। इसके पास प्रॉपर्टी होती है contraction की, ठीक। तो यहाँ पे क्या हुआ, एक्शन पोटेंशियल जनरेट हुआ था सार्कोलेमा में, और सार्कोलेमा से थ्रू, सार्कोलेमा के थ्रू इम्पल्स जो है स्प्रेड हुई टी ट्यूब्यूल्स में। तो देखो अब क्या होगा, ये जो टी ट्यूब्यूल्स है, टी का मतलब ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल्स जो है, ठीक है, यहाँ पे देखो, now this tubule with the help of dystrophin. Dystrophin एक प्रोटीन है जो कि फाउंड होता है muscle में, ठीक है। तो ये जो टी ट्यूब्यूल है, ये जो टी ट्यूब्यूल है with the help of dystrophin, dystrophin एक प्रोटीन है जो कि muscle में मिलता है, तो ये टी ट्यूब्यूल और डिस्ट्रोपिन दोनों मिलके क्या करेंगे, देखो रिले करेंगे इंपल्स को to the sarcoplasmic reticulum. Relay करेंगे इंपल्स को, कहाँ पे इंपल्स डालेंगे? Sarcoplasmic reticulum. देखो हमारी सेल में होता है एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ठीक है, पर muscle की सेल में क्या होगा? Sarcoplasmic reticulum. ये बात क्लियर है आपको? अब देखो जैसे ही सार्को, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास इंपल्स आएगी वो क्या करेगा? कैल्शियम को रिलीज करेगा। तो एक बार शुरू से देख लेते हैं। सबसे पहले क्या हुआ, सेंट्रल नर्वस सिस्टम ने मोटर न्यूरॉन के थ्रू न्यूरोमस्कुलर जंक्शन को स्टिमुलेशन भेजा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो central nervous system motor neuron के थ्रू न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, और यहाँ पे जब न्यूरोमस्कुलर जंक्शन जो है स्टिमुलेट हुआ तो स्टिमुलेट होने के बाद उसने रिलीज किया ए सी टी, या फिर आप बोल लो ए सी टी एच, यह गया साइनेप्टिक क्लेफ्ट में, ठीक। वहाँ पे क्या करा इसने, सार्कोलेमा में जाकर एक्शन पोटेंशियल को जनरेट किया, ठीक। अब सार्कोलेमा में जैसे ही इंपल्स स्प्रेड हुई तो वहाँ पे क्या होता है, टी ट्यूब्यूल्स, और टी ट्यूब्यूल्स का मतलब क्या होता है, ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल, जिसके पास प्रॉपर्टी होती है contraction की, ठीक। तो ये टी ट्यूब्यूल और डिस्ट्रोफिन प्रोटीन दोनों मिलके क्या करेंगे, रिले करेंगे इंपल्स को सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास। और मैंने आपको बताया नॉर्मल सेल में एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और हमारी muscle की सेल में सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कैल्शियम प्लस टू रखता है, जैसे ही इसके पास इंपल्स आएगी ये सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम क्या करेगा, कैल्शियम छोड़ना स्टार्ट कर देगा। तो कैल्शियम अब क्या हो गया, रिलीज हो गया, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने कैल्शियम प्लस टू छोड़ दिया, रिलीज कर दिया। अब अगर कैल्शियम प्लस टू रिलीज होता जाएगा तो इंट्रासेलुलर कैल्शियम आयन की कंसंट्रेशन, इंट्रासेलुलर मतलब सेल के अंदर, अब जैसे यहाँ सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम मान लो और इसने कैल्शियम छोड़ना शुरू कर दिया, कैल्शियम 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 कैल्शियम, तो सेल के अंदर इंट्रासेलुलर, इंट्रा मतलब अंदर, इंट्रासेलुलर कैल्शियम प्लस टू, यहाँ पे कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन बढ़ने लग जाएगी, ठीक है। जैसे मान लो सेल है, सेल के अंदर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, इसने कैल्शियम प्लस टू छोड़ दिया तो ये बाहर क्या आ गए, कैल्शियम प्लस टू, ठीक है। तो इस सेल के अंदर कैल्शियम प्लस टू की कंसंट्रेशन बढ़ने लग गई, ठीक। तो इंट्रासेलुलर कैल्शियम प्लस टू आयन की कंसंट्रेशन बढ़ गई। अब ये क्या होगा, जो कैल्शियम प्लस टू रिलीज हुआ ये बाइंड करेगा ट्रोपोनिन से। किससे बाइंड करेगा, ट्रोपोनिन से। और ट्रोपोनिन से जैसे ही कैल्शियम प्लस टू बाइंड करता है, मुबारक हो, muscle contraction हो गया, लीड्स टू muscle contraction. तो देखो काफ़ी इजी है muscle contraction, कुछ भी नहीं है। आपने देखा ही यहाँ पे सी एन एस ने सिग्नल सेंड किया न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के पास, उसने ए सी टी एच रिलीज किया, ठीक है। और फिर क्या हुआ, जनरेट हुआ एक्शन पोटेंशियल सार्कोलेमा में, और सार्कोलेमा में क्या हुआ, इम्पल्स जो है स्प्रेड हुई, ठीक है, टी ट्यूब्यूल्स के पास गई और टी ट्यूब्यूल ने डिस्ट्रोफिन की मदद से इम्पल्स रिले किए सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम को। और जब सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास इम्पल्स आई तो उसने कैल्शियम छोड़ना स्टार्ट कर दिया, मतलब इंट्रासेलुलर कैल्शियम की कंसंट्रेशन बढ़ गई। और वहाँ पे क्या था, ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन बाइंड हो गया कैल्शियम से, मुबारक हो, जैसे ही ट्रोपोनिन बाइंड हुआ कैल्शियम से muscle contraction हो गया।
तो ये था आज का आपका topic physiology of muscle contraction. I hope आपको लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको किसी और टॉपिक से रिलेटेड डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको और कोई लेक्चर देखना है तो मैंने प्लेलिस्ट की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, आपको सारे लेक्चर अवेलेबल हो जाएंगे नीट और PHARMACY के, ठीक है। अगर आपका कोई भाई बंधु रिलेटिव नीट की प्रिपरेशन कर रहा है तो उसको ये चैनल ज़रूर सजेस्ट करना, क्योंकि यहाँ पे मैंने क्विक रिवीजन सीरीज साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस करा रखी है, काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। Thank you.